हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Cook with Meenaxi में। आज हम बनाएंगे आलू Bhindifry की सब्जी। bhindiAloofry की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आप भी घर पर इस तरीके से bhindiAloofry बनाएंगे तो सभी आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। I hope friend ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो video को like ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी ली है, जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके क्लीन कपड़े से पोंछ कर कट करके रख लिया है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम यहाँ पर एक पैन में ऑयल डालेंगे। मैंने यहाँ पर 3 से 4 टेबल स्पून ऑयल लिया है। इसके बाद हम इसमें भिंडी डालेंगे। भिंडी को हम अच्छे से थोड़ी देर तक फ्राई कर लेंगे। भिंडियाँ गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी तो हम इन्हें एक प्लेट में साइड में निकाल लेंगे। bhindiAloofry की सब्ज़ी बनाने के लिए मसाले तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर 1 टेबल स्पून जीरा लिया है, 1 टेबल स्पून सौंफ ली है, आधा टेबल स्पून राई डाली है। अब हम इन सभी को अच्छे से ऑयल में फ्राई हो जाने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे 2 खड़ी लाल मिर्च। लाल मिर्च से सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा कटा हुआ अदरक, थोड़ी सी कटी हुई लहसुन। यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। इन्हें हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी एक बारीक कटा हुआ प्याज। साथ ही इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला के गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लें। इन सभी को हमें चलाते रहना है। देखिए हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब मैं इसमें डालूंगी एक कटा हुआ आलू। आलू को भी हम अच्छे से थोड़ी देर तक प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबल स्पून लगभग धनिया पाउडर डालेंगे और इसे हल्के हाथों से अच्छे से हम मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें फ्राई की हुई भिंडी डाल देंगे और इसे मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। भिंडी को आलू और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दें। मैंने यहाँ पर आलू और भिंडी को साथ में पकाया है। आप चाहें तो अलग-अलग भी फ्राई करके मिला सकते हैं। साथ ही अब हम यहाँ पे डाल देंगे 1 टेबल स्पून नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। Bhindikisabji तो सभी को टेस्टी लगती है, लेकिन इसे आलू और प्याज के साथ बनाया जाए तो ये और भी अच्छी लगेगी। करेंगे कि इसे 5 से 10 मिनट के लिए ढककर पका लेंगे ताकि हमारे भिंडी और आलू अच्छे से पक जाए। 5 से 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार ही चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि आलू और भिंडी लगभग पक चुके हैं। इन्हें मैं नाइफ़ की हेल्प से एक बार ही चेक कर लेती हूँ। देखिए हमारे आलू अच्छे से पक चुके हैं। हम क्या करेंगे कि इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही खुला रखकर पकाएंगे। भिंडी में जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर है ना, वो भी चला जाएगा। तो चलिए अब इसे कर लेते हैं हम सर्व। तो देखिए आलू Bhindifry कितनी अच्छी लग रही है ना, और ये उतनी अच्छी खाने में भी है। तो फ्रेंड्स एक बार ही आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो video को like share ज़रूर करें और मुझे कमेंट्स बॉक्स में भी कमेंट्स करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। और साथ ही फ्रेंड्स मेरे चैनल को subscribe भी कर लीजिए, जिससे मेरे आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंचते रहें, और bell icon को भी प्रेस कर लीजिए जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।